नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, ब्रह्मांड की सारी शक्तियों ने दे दिए हैं संकेत। आपके घर के इस भाग में है बेशकीमती खजाना। मई का ये महीना जबरदस्त ग्रह संयोग लेकर आ रहा है, जहां पर सूर्य, शुक्र, मंगल और बुध चार बड़े ग्रह अपना राशि परिवर्तन करेंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि एक साथ होगा। कोई ग्रह परिवर्तन शुरुआत को सात मई को है, कोई पंद्रह, कोई बीस तो कोई सत्ताईस। यानी समय समय पर झटके मिलते रहेंगे, समय समय पर परिवर्तन देखने को मिलते रहेंगे। अब अगर इन परिवर्तनों का अच्छा लाभ उठाना है तो आपको वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना है, और अगर नहीं तो नकारात्मक प्रभाव पड़ने तय हैं। शुरू से लेकर अंत तक देखें, हम इसके प्रभावों को किस तरह से सकारात्मक बनाना है उसकी जानकारी देंगे, किन गलतियों को नहीं करना है इसकी सलाह देंगे, वीडियो के अंत में उपाय भी देंगे ताकि आप अपने जीवन को सुरक्षित, शानदार और खूबसूरत बना सकें। तो देर किस बात की दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले माता रानी के सभी सच्चे भक्त अभी के अभी लाइक कर दें बॉक्स में जय माता दी आप अवश्य ही लिखिए, आपके सारे बिगड़े काम माता रानी जरूर संपन्न कराएगी। तो बिना देर करे आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो जो समय है, मई माह के कुछ दिन तो बीत चुके हैं, परंतु जो बचे हुए 25 दिन हैं, समय निरंतर सुधार की ओर ही जा रहा है। कार्य आप भी महसूस कर रहे होंगे उत्तम तरीके से हो रहे हैं, और जो रुकावटें बार-बार आ जाती थी वो समाप्त हो रही है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो ये सब होने वाला है दोस्तों बुध ग्रह के वक्री हो जाने की वजह से। सात मई को बुध ग्रह वक्री होंगे, जिसके माध्यम से आपकी ज़िंदगी में एक अनोखा परिवर्तन देखने को मिलेगा। बस अगर आप खजाना प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको घर का एक कोना बड़ा साफ रखना होगा। उस कोने का नाम है ईशान कोण। इसके महत्व के बारे में जितनी बातें की जाए उतनी कम है, आप भी महत्व तो समझते ही होंगे। घर के ईशान कोण में ही भगवान रखे जाते हैं और बहुत सारे लोग नहीं भी रखते हैं, तो इस घर के ईशान कोण को एकदम स्वच्छ होना चाहिए। किसी भी घर का ईशान कोण हो, एकदम वो स्वच्छ हो, वहाँ पर अटाला भंगार कोई भी न रखा हो, और रोज़ाना आप कोशिश करें कि इसे साफ स्वच्छ पानी से आप धोए भी, और शाम के सात बजे यहाँ पर देसी घी का एक दीपक जरूर जलाना चाहिए। यही तरीके हैं बेशकीमती खजाना प्राप्त करने के, क्योंकि आपके घर का यही कोना आपको मालामाल बनाएगा। अगर आपने इसका ध्यान रखा तो माता लक्ष्मी का स्थायी निवास भी कराएगा। इसलिए इसे हल्के में मत लीजिएगा और निरंतर दोस्तों अपना काम आप बखूबी करिएगा, क्योंकि मई का ये जो महीना है इसके बाद पंद्रह तारीख को हम महसूस करेंगे कि सूर्य अपना राशि परिवर्तन कर चुके हैं, वे मेष को छोड़कर वृषभ राशि में जाएंगे। तो समय तो उत्तम है, इसलिए नया कार्य इस बीच आप प्रारंभ करें। आर्थिक लाभ की स्थितियां बहुत अच्छी बन रही हैं। संयम, धैर्य का शुभ फल आपको देखने को मिलेगा। कार्यों को पूर्णता की ओर ले जाने के लिए जो भी प्रयास आपने अब तक किए हैं उनका शुभ परिणाम आपको मिलने वाला है। किसी भी कार्य को पूरा करने में धन का संकट बाधा नहीं बनेगा। कई बार ऐसा हो जाता था कि हमें कुछ काम करना रहता था, था परंतु पैसों की कमी की वजह से हम वो काम नहीं कर पाते थे, परंतु सूर्यदेव के आशीर्वाद से जो धन का संकट है वो टलने वाला है। जो कितनी बढ़िया बात है। नया निवेश करने का भी सही समय है, परंतु ज़िंदगी में हमारी एक बात बहुत अच्छी तरह से नोट करके रख लीजिए, समय जिसका साथ देता है वो बड़ों बड़ों को मात देता है। गरीब के घर पर बैठा कौवा भी सबको मोर लगता है और गरीब का भूखा बच्चा भी सबको चोर लगता है। बात अगर किसी की अच्छाई की हो तो सब चुप रहते हैं, लेकिन अगर किसी की बुराई करनी हो तो गूंगे भी बोल उठते हैं। और यही जमा है जिसमें हम उलझ जाते हैं। आप कभी कोई काम करने जाते होंगे तो आपके मन में ये ख्याल आता होगा वो चार जने क्या कहेंगे अगर मैंने ये काम किया। मतलब आप खुद की खुशियों से ज़्यादा लोगों की खुशियों के बारे में सोचते हैं। कितनी बड़ी विडंबना है। तो हमारा तो आपसे यही अनुग्रह है कि हमेशा खुद की खुशियों के बारे में सोचिए, क्योंकि लोगों की पसंद को ध्यान में रखकर काम कर तो लेंगे, परंतु लोग उसमें भी नुस्ख निकाल लेंगे, यही उनकी फितरत है। इसलिए वही करिए जो आपका दिल चाहता है, वो नहीं जो लोग चाहते हैं। बात सही लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट बॉक्स में लिखे राधे राधे, जय हो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। स्वास्थ्य मई के इस महीने में पहले से बेहतर रहेगा। नए मित्रों से भेंट होगी, प्रेम संबंध ऊंचाइयों पर पहुंचेंगे और प्रेमी प्रेमिकाओं के साथ यात्रा पर्यटन पर जाने का अवसर भी प्राप्त होने वाला है। इसी के साथ अनेक कार्यों में आपको सफलता मिलेगी, किंतु कुछ कार्य अटक भी सकते हैं। भूमि संपत्ति संबंधित कार्य बाधा बनेंगे, बाकी अन्य कार्यों से आपको लाभ की स्थिति बनती दिखाई दे रही है। पारिवारिक सामाजिक जीवन में कोई सम्मान आपको प्राप्त हो सकता है। किसी को पैसा उधार देना पड़ सकता है, परंतु कई बार क्या होता है, रिश्तेदारी में या अपनेपन में इन पैसों का आदान प्रदान रिश्तों में खटास ला देता है। मान लीजिए आपने किसी को पैसे दिए, अब वो व्यक्ति बिना बोले पैसा चुका ही नहीं रहा, आपको उसे बोलना पड़ेगा, आपको उसे टोकना पड़ेगा। अब आपका ये टोकना कहीं ना कहीं उसे बुरा लगने लगेगा। वो ये भूल जाता है कि आप उसी के पैसे देने में कतरा रहे हैं, यानी मालिक वो है और बुरा आप मान रहे हैं। तो कुल मिलाकर ये चीज़ें पैसे का रिश्ता में आदान प्रदान कहीं ना कहीं रिश्तों को कमज़ोर करने वाला होता है। ये बात आपने भी महसूस की होगी, तो ज़रा सावधानी पूर्वक करिएगा। आर्थिक, सामाजिक, पारिवारिक दृष्टि से लाभ की स्थितियाँ तो बन ही रही हैं। हम आपको बता चुके हैं ये सब लाभ, ये सब खजाना निर्मित होगा घर के ईशान कोण से। जितनी ज़्यादा आप ईशान कोण की सेवा करेंगे उतना ही ज़्यादा माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होगी, क्योंकि वहीं पर तो देवताओं का वास माना गया है, वहीं पर तो भगवान का वास माना गया है और उस स्थान की जितनी सेवा की जाए उतनी कम है। पुराने निवेश भी आपको अचानक से लाभ देने लगेंगे। अवसरों का लाभ उठाने का प्रयास करें। उच्च अधिकारियों के साथ आपकी अनबन हो सकती है, सावधान रहे। स्वास्थ्य उत्तम है, जीवन मधुर है, नए प्रेम संबंध प्राप्त हो सकते हैं, भूमि भवन संबंधित प्रा-, संपत्ति प्राप्त करने के योग है और नया भवन या नया वाहन खरीदने के भी ज़बरदस्त मौके निर्मित होने वाले हैं। परंतु ध्यान रहे, उन लोगों से सावधान रहना है जो आस्तीन के सांप हैं, यानी कि आपके सामने मीठा बोलते हैं और आपके पीठ पीछे आपको गिराने की साजिशें रचते हैं। ये लोग हमारे आसपास ही हैं, परंतु हैरान होने वाली बात तो यह है कि हम इन्हें पहचान नहीं पाते और जब तक पहचानते हैं तब तक ये हमें ठग चुके हैं, हमें धोखा दे चुके होते हैं। तो बस इन्हें पहचानने का एक सिंपल तरीका तो यही है कि जो इंसान आपकी लगातार चापलूसी करता है, आपकी हाँ में हाँ मिलाता है, आपके गलत को भी सही बताता है और अगर आप कुछ गलत कर रहे हैं तो आपको रोकता नहीं बल्कि और ज़्यादा बढ़ावा देता है, ऐसा इंसान हमारे किसी काम का नहीं है। ये उस घड़े के समान होते हैं जिसका, जिसकी ऊपरी सतह विष से भरी होती है और वो पूरा घड़ा दूध का होता है। यकीन मानिए ये बात बिल्कुल सही है। अब समय आ चुका है उपायों के बारे में बात करने का। हम जो उपाय आपको बताएंगे उनमें आपको कोई पैसा नहीं लगाना है। सच्ची श्रद्धा से अपने पास ही के मंदिर में, अपने ही घर में कर लीजिए, बेड़ा पार होगा, माता लक्ष्मी प्रसन्न होगी, शनिदेव का भी आशीर्वाद मिलेगा और सूर्य देवता भी प्रसन्न हो जाएंगे और चारों ग्रह के जो प्रभाव है वो भी पॉजिटिव हो जाएंगे। परंतु क्या है वो उपाय, जानने के लिए वीडियो अंत तक देखिए। सबसे पहला उपाय हम आपको गुरुवार का बता रहे हैं। गुरुवार के दिन आपको नहाने के पानी में चुटकी भर हल्दी डाल करके नहाना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का इस बीच आपको जाप करना है। जब आप ऐसा हर गुरुवार को करना शुरू कर देंगे तो गुरु का आशीर्वाद आपको मिल जाएगा और आपका भाग्य प्रतिशत भी बढ़ जाएगा, जिससे अटके रुके सारे काम संपन्न हो जाएंगे। अब दूसरा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं शुक्रवार का।
शुक्रवार का संबंध कहीं ना कहीं माता लक्ष्मी से है। तो आपको क्या करना है, इस दिन शंख से, शंख में जल भरिए और भगवान विष्णु का अभिषेक करिए। जी हाँ दोस्तों, शंख में जल के भर के शंख से अभिषेक करना है। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होगी। आप उन्हें कमल गट्टे की माला अर्पित कर सकते हैं। कुछ ना हो तो कमल का फूल आप माता को अर्पित करिए, वे प्रसन्न होकर आपको आशीर्वाद जरूर देगी। शनिवार के दिन दोस्तों आपको क्या करना है, शाम को सात बजे पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाते हुए ओम श शनिश्चराय नमः मंत्र का जाप करना है और शनिवार के दिन शनिदेव की कृपा आप प्राप्त कर लेंगे। और रविवार के दिन दोस्तों आपको सूर्यदेव को अर्घ्य देना है। उस पानी में थोड़ा सा कुमकुम डाल लीजिए और एक गुलाब का या कोई भी लाल रंग का पुष्प डाल लीजिए। ये चारों दिन के चार उपाय आपकी ज़िंदगी को न बदल दे, फिर आप हमसे कहना। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में बात करें ब्रह्मांड की सारी शक्तियाँ दे रही है संकेत आपके घर के इस बाग में है बेशकीमती खजाना। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।